ओके, बहुत बढ़िया। तो yes, we are live now. Hello everyone, कैसे हैं सब लोग? उम्मीद कर रहा हूँ सारे बेहद शानदार होंगे। और आज के सेशन के लिए बहुत बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ, because accountancy के बाद जून 2023 स्टूडेंट्स के लिए बिजनेस लॉ की बात करने वाला हूँ। लेक्चर नंबर 1 होने वाला है ये, जहां पर हर वो डिटेल जो being a CA Foundation aspirants आपको पता होनी चाहिए, सारी बातें डिस्कस करेंगे। ठीक है जी, very very good evening. I hope सारे बेहतर हो, एक्साइटेड हो और कॉपी पेन लेके बैठे हो गए ना। चलो जी, राम राम जी। <laughs> चलो, कहाँ लेट है आपको टाइम बताया कहाँ था हमने आज? टेक्निकली तो आज सेशन होना ही नहीं चाहिए था, बाद में बात कर ली इस बारे में। नहीं, ओके चलिए, बढ़िया बढ़िया, ठीक है। तो जितने बच्चे लाइव आ रहे हैं वो अपनी अपनी प्रेजेंट मार्क कर लें, because आज टेलीग्राम पे भी कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है रिगार्डिंग this session. उसके पीछे कुछ रीज़न है, बच्चे पढ़ना नहीं चाहते तो हम उन्हें पढ़ाना नहीं चाहते, बच्चा खुश रहता है हम भी कहते हैं खुश ही रहे भाई। चलो शुरू करते हैं यार। क्या होना है इस सेशन में, बहुत लंबा सेशन नहीं है बट बहुत ही प्रैक्टिकल और बहुत इंपॉर्टेंट सेशन है। अगर आप जानना चाहें कैसे, सोचिए अगर मैं आपसे बोलता हूँ एक वर्ड आता है क्वेश्चन पेपर, बेसिक सा वर्ड है ना, और उस वर्ड की मीनिंग आपको नहीं पता, तो लॉ में क्या होता है सर, मार्क्स भी नहीं पता, इंस्टीट्यूट बोलता है भाई नंबर नहीं देने इस बच्चे को। तो ऐसी क्या चीजें हैं इस बारे में बात करने के लिए ये सेशन अरेंज करा गया है। तो सेशन हो रहा है sir CA Foundation June 2023 batch के लिए, है ना। मैं अपना समय देने के लिए रेडी हूं, क्या आप खुद के लिए रेडी हैं? ये बहुत बड़ा सवाल है आपके लिए खुद से। CA Foundation जून 2023 की हम लोग कर रहे हैं बात। आज का सेशन है regarding paper number 2 which is business law. अभी होता कैसा, जब मैं अकाउंट पढ़ा रहा होता हूँ बच्चे का दिमाग चला होता है सर वो लॉ कैसे करेंगे, सर लॉ कैसे करेंगे। अभी लॉ करा रहा हूँ तो बच्चा इको मैथ में घुस जाएगा। जो टॉपिक जिस मोमेंट पर रन कर रहा हूँ, अगर आप पूरा प्राइमरी फोकस पर रख देना मजा आ जाए। तो इस पूरे सेशन में क्या कुछ होने वाला है एक बार जल्दी से एक ओवरव्यू दे दे रहा हूँ आपको, सो आपको क्लैरिटी रहे। समझिए, आपके पास टोटल 5 एक्ट है, एक्ट वाइज इंफॉर्मेशन दे देंगे। टोटल पेपर 72 मार्क्स का आता है, किस एक्ट से कितना वेटेज होता है, कौन से लॉ के वर्ड आपको कैसे समझने होंगे, मैं उसमें कैसे हेल्प करूंगा, इस बारे में बात करूंगा। बिजनेस लॉ में फेलियर्स का नंबर इतना ज्यादा क्यों है, इस बारे में बात करेंगे। और अगेन यहाँ कुछ बेचने की कोशिश नहीं की जाएगी कि आपको मैं ये बोल दूं कि देखो बेटा तुम्हें एक कोर्स लेना पड़ेगा, ऐसा कोई सीन नहीं है सर। आपको डेली बेसिस पे रेगुलरली डीसीडी फॉलो करना पड़ेगा, that's it. But before starting anything let me know in the live chat, are you really excited? शुरू करा जाए, बताइए साहब फटाफट से बता दे, फिर हम लोग माहौल बना रहे होंगे, है ना। जल्दी से बता दो, क्या आप सारे बच्चे एक्साइटेड हो? शुरू कर सकते हैं क्या? जल्दी से बताइए, फिर आगे कंटिन्यू करते हैं। बिजनेस लॉ का पेपर बीसीआर अलग है, है ना, मैं बिजनेस लॉ की आज बात कर रहा हूँ। ये जो पेपर है आपका, ये आता है 72 मार्क्स का। बच्चा कहता है हमारे सर तो बोले थे 60 मार्क्स का आता है, नहीं 60 मार्क्स का अटेम्प्ट करना होता है, आता 72 का है। छह क्वेश्चंस आते हैं, हर क्वेश्चन 12 नंबर के होते हैं, इतनी सी बात है बस। एक क्वेश्चन ऑप्शनल होता है, क्वेश्चन नंबर 1 कंपलसरी होता है एज यूजुअल लाइक अकाउंटेंसी। ठीक है जी, क्या बात है। ओके, बिल्कुल तैयार है sir. Your name? CTC classes से ही सारा काम चल रहा है सर, नाम क्या करेंगे, है ना। चलो जी, ओके रिपोर्ट है, आरंभ हो प्रचंड, क्या बात है सर। व्हाट अबाउट नोट्स? लिखनी है भाई थारे को <laughs> नोट्स तुम्ही को लिखनी यार, कैसा कहते हैं यार, है ना। हम्म ओके सर, यार हर अटेम्प्ट में एक दो बच्चे मिल ही जाते हैं मेरे को ऐसे अच्छे वाले, नहीं। आइए जी, इंप्रूव करा। ओके रिपोर्ट है, क्लास का पता था, चलिए बहुत बढ़िया। आइए लाइव चैट को कर दिया गया है ऑफ और सेशन को आगे करते हैं कंटिन्यू। ठीक है, लाइव चैट को ऑफ करा है, आपका पूरा का पूरा फोकस यहाँ होना चाहिए। चलिए शुरू करते हैं। हम बात कर रहे हैं, हर एक पॉइंट पर डिस्कस करूंगा और आपका बहुत ज़्यादा फोकस लाइव सेशन में रहेगा और जो कुछ ये बता रहा हूँ कॉपी में लिखिएगा जरूर। अब मैं ऐसा क्यों बोलूँ, हो सकता कुछ बच्चे हमारे पास ऐसे प्रीवियस अटेम्प्ट के भी हों। मैं लाइव चैट ऑन करता हूँ। मेरा आपसे एक सवाल है, बहुत बेसिक सा, क्वेश्चन पेपर में वर्ड आता है, है ना, फलाने रिमिट डेप्ट ऑफ चिमकाने, क्या मतलब है इसका? लाइव चैट ऑन करा, जल्दी से बताओ। फलाने एक पर्टिकुलर पर्सन का नाम है, रिमिट डेप्ट ऑफ चिमकाने, है ना, इसका मतलब क्या है? रिमिटेड कह लो तुम, है ना, फलाने रिमिटेड डेप्ट ऑफ चिमकाने, इसकी मीनिंग क्या है, सिर्फ इतना बताइए, जल्दी से बताइए। फलाने रिमिटेड डेप्ट ऑफ चिमकाने, मतलब मिस्टर ए ने मिस्टर बी के डेप्ट को रिमिट कर दिया है, इसका मीनिंग क्या है, जल्दी से बताएं। गिविंग बैक, अच्छा ठीक है। एंडोर्स, इतने की लिमिट है, कर दिया। अब समझो बैड डेप्ट रिटर्न है, पेड डेप्ट है, इसका सीधा सा मतलब है to forgive, to T O to, to forgive, है ना। अब जैसे आता है सर इंजेक्शन, है ना, इंजेक्शन क्या मतलब इसका? Stay order, stay order. अब मैं आपसे ये सेशन की शुरुआत में बातें क्यों कर रहा हूं, बिकॉज बहुत ऑब्वियस है, बहुत ऑब्वियस है, माफ कर देना, अच्छा, बिकॉज बहुत ऑब्वियस है कि ये जो टॉपिक है बिजनेस लॉ, यहाँ पर सबसे बड़ा डर जो है वो सिर्फ और सिर्फ लॉ के वर्ड्स को लेके है, इस पर हम बात करेंगे, चिंता ना करें, है ना।
नोटबुक बनानी ऑफ कोर्स बनानी है, कोई डाउट ना रखें। जैसा मैंने अकाउंट्स में बोला था आपके पास दो कॉपी होनी चाहिए, सिमिलरली बिजनेस लॉ में भी दो कॉपी होनी चाहिए। एक कॉपी आपके पूरे नोट्स के लिए आईसीएआई का स्टडी मटेरियल 101% फॉलो होगा, कोई डाउट इसमें रखिएगा ही नहीं, है ना। मतलब हम उसी से पढ़ा रहे होते, फिर हर अटेम्प्ट से वहीं से पढ़ा रहा हूँ, तो इसमें तो कोई संदेह होना ही नहीं चाहिए कि कहाँ से पढ़ाएंगे सर, पूरा का पूरा वही चलेगा, चिंता ना करें। और हाँ, मैं कोशिश करूंगा सेशन खत्म होने के बाद इसे प्राइवेट कर दिया जाए, क्योंकि आज मैंने टेलीग्राम पे इन्फॉर्म भी इसलिए नहीं करा, जो बच्चा पढ़ना चाह रहा है पैशनेटली उसको पढ़ाया जाएगा, जो चिल रहना चाहता है उसको ऐसे चिल रहने दिया जाएगा। आइए सर शुरू करते हैं। सो हम बात कर रहे हैं यार आपके इस खूबसूरत से सब्जेक्ट की जिसका नाम है बिजनेस लॉ। कॉपी पेन लेके बैठिएगा, जो चीजें आपको अकाउंट्स के लिए बता रखी है बच्चे सेम वही फॉलो करनी, कुछ भी नया नहीं करना है ना। वही ब्लैक पेन रेड पेन सब कुछ सेम, because account भी सब्जेक्टिव है, ये पेपर भी आपका सब्जेक्टिव लिखना पड़ता है। अकाउंट 100 नंबर का होता है, लॉ 60 नंबर का, 60 मार्क्स का होता है, 72 मार्क्स का पेपर में आता है, 60 मार्क्स अटेम्प्ट करने होते हैं। सो हम बात करेंगे बिजनेस लॉ की, ध्यान से सुनिएगा, समझिएगा और लिखिएगा मेरे साथ, ठीक है। अप्रोच क्या होने वाली है समझिए। सबसे पहले हमारे पास एक एक्ट है जिसको हम बोलते हैं एलएलपी एक्ट 2008। इस बारी या तो ये शुरू हो रहा होगा या फिर आपका दूसरा एक एक्ट है जिसका नाम है कंपनीज एक्ट 2013। इन दोनों में से किसी एक एक्ट से हम लोग शुरुआत कर रहे होंगे। सर ऐसा क्यों है? Because इनकी डिपेंडेंसी बहुत ज्यादा है। थर्ड नंबर पे हम बात करें तो इंडियन पार्टनरशिप एक्ट आपका आता है, यहीं से हम लोग कर रहे होंगे। बुक को फॉलो मत करिएगा कि बुक जैसी चल रही वैसे चले, नहीं सर मजा नहीं आएगा। इंडियन पार्टनरशिप एक्ट 1932, उसके पीछे का रीजन लॉजिक भी देता हूं। जब कोई बच्चा कॉन्ट्रैक्ट एक्ट करता है उसे मजा बहुत आता है, तो उसने प्यारे प्यारे एग्जाम्पल, ऑफर, एक्सेप्टेंस, कंसिडरेशन, बच्चा कहता है भाई साहब यही तो जिंदगी में चाहिए था, बड़े बड़े एग्जाम्पल कोट कर आते हैं। आपको पढ़ने में मजा बहुत आता है, क्या आप उसे रिटेन कर पाते हैं? तो आंसर is no, क्योंकि वो ना एग्जाम्पल्स अच्छे लगते हैं, फील गुड फैक्टर आता है, बट एग्जामिनेशन हॉल में कॉपी में जाके वो एग्जाम्पल नहीं लिखने होते, उससे पहले कंसेप्ट लिखना पड़ता है, वो कंटेंट होना चाहिए, वो दिमाग में रहता नहीं। एग्जाम्पल हमेशा से याद है कि बेटा ऑफर क्या है, तो बच्चा वहां से चिल्ला के बोलता है सर ऑफर जो एक ने दूसरे को दिया है, ये ऑफर है ना। आ जाओ आगे बढ़ते हैं। इंडियन पार्टनरशिप एक्ट के बाद हमारे पास अगला है इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट, लिख लीजिएगा जरूर से, 1872। Then after Sale of Goods Act, Sale of Goods Act 1930। ये पांच एक्ट हमको कर लेने चाहिए और पांच ही एक्ट आपके पेपर में अवेलेबल हैं। लॉ में, सिलेबस में पांच एक्ट अवेलेबल हैं, लेकिन ऑर्डर कुछ इस तरीके का होने वाला, इन दोनों में से कोई एक पहले शुरू होगा। सर ये इस ऑर्डर में क्यों है, मैं रीजन देता हूं। अगर आपको सेल ऑफ गुड्स एक्ट सीखना है तो sale of goods act contract act का ही पार्ट होता था प्रीवियसली, है ना, उसे कॉन्ट्रैक्ट से बाहर करा गया है। मतलब साफ है, किसी बच्चे को कॉन्ट्रैक्ट समझ आ गया सेल ऑफ गुड्स एक्ट आ जाएगा, किसी बच्चे को कंपनी एक्ट समझ आ गया तो एलएलपी, या एलएलपी समझ आ गया तो कंपनी इजी समझ जाएगा। अब अगला सवाल आता है वेटेज क्या है।
मेरे साथ लिखिएगा, फाइव मार्क्स। पेपर में ये श्योर शॉट है, इससे एक नंबर के आसपास ज्यादा कम हो सकता है, मैक्सिमम एक नंबर, इससे ज्यादा कतई पॉसिबल ही नहीं है, ठीक है। तो इसलिए जैसा बता रहा हूं वैसा वैसा लिख लीजिएगा। फाइव मार्क्स, ये आता है आपका थर्टीन मार्क्स, ये आता है आपका सिक्सटीन मार्क्स। और हाँ, ये क्लास इलेवेंथ वाली पार्टनरशिप एक्ट नहीं है जहां पर what do mean by partnership, sir हमको पता है, है ना। Partnership act, Indian partnership act 1932 section 4, partnership is the relation between person who have agreed to share the profit of a business carried on by all और any of them acting for all. ठीक है, यहां तक बढ़िया था, बट जब यहां हो गए ना, बहुत बियॉन्ड जाना पड़ेगा। राइट्स एंड ड्यूटीज क्या है पार्टनर की, इस पर भी बात करनी पड़ेगी, इसको समझ के रखेंगे। अगला लेते हैं कॉन्ट्रैक्ट, सबसे खूबसूरत टॉपिक है, 22 मार्क्स का है। और sale of goods act again 16 marks का है। तो ये हमारा रहा सिलेबस, ये पता लग गया। और ये जो वेटेज मैं यहाँ लिख रहा हूँ, आप चाहें तो क्रॉस चेक कर लें, ये सेम हर अटेम्प्ट में होता है, कुछ भी ऐसा नया नहीं बदलेगा। आइए जरा लाइव चैट ऑन करते, पहले मेरे को बता दीजिए क्या आपको इतनी बातें समझ आ रही हैं कि हाँ भाई हमारे पास पांच एक्ट है और जो मैंने आपको मार्क्स बताए हैं सेम ही है। और ऑर्डर स्टडी का क्या है, ये ऑर्डर भी समझ आ रहा है, कोई कंफ्यूजन तो नहीं है कि सर हम कॉन्ट्रैक्ट से चालू कर ले, हमारी फलानी कोचिंग में कॉन्ट्रैक्ट से शुरू किया है, फर्क नहीं पड़ता है ना। 20 से 22 अटेम्प्ट का एक्सपीरियंस है, उस बेसिस पे बोल रहा हूँ। शुरुआत हमेशा यहां से या यहां से करिए, इसके अलावा तीसरा नहीं होना चाहिए। ये शुरू होगा यहां तक खत्म जब कर लीजिएगा, फिर कॉन्ट्रैक्ट एक्ट खत्म करके सेल ऑफ गुड्स एक्ट करिए। सर टाइम सेव होगा, इसको बोलते हैं डिपेंडेंट चैप्टर, ठीक है। पतला कॉन्ट्रैक्ट एक्ट से शुरू कर दिया, दो महीने लगा दी उसी में, कहते मजा बहुत आ रहा है, कोई फायदा नहीं मजा आने का, ठीक है। ओके रिपोर्ट है। और सेशन अगर प्राइवेट होता है तो ऐसा आपको तकलीफ नहीं होनी चाहिए। सर यूट्यूब पे कोर्स कंप्लीट हो जाएगा, कैसा सवाल है सर, आप तो पेपर भी बताओगे एग्जाम के एक दिन पहले। <clears throat> सही जा रहे हो तुम, है ना। शाम सात बजे, टाइम टेबल का कोई वो सीन नहीं है, हर दिन शाम सात बजे मुलाकात होगी, ठीक है। ओके, लाइव चैट ऑफ करते हैं, वापस से आगे बढ़ते हैं। देखिए आपका टेलीग्राम पर होना बहुत ज़रूरी है और होना चाहिए, मतलब आपको, अब आप नहीं है वो एक अलग सब्जेक्ट है, होना चाहिए लेकिन, है ना। आइए बढ़ते हैं आगे। तो मैंने आपको एक्ट बता दिया, एक्ट के बियॉन्ड चलते हैं। यहाँ पे पेपर पैटर्न की मैं बात नहीं करने वाला हूँ, वो करेंगे कभी समय आने पर। आज जो भी बात कर रहे हैं उसको इन डेप्थ डिटेल में देख लेंगे। इस वक्त मैं देख रहा हूँ सेशन में लगभग 400 बच्चों के आसपास लाइक के थ्रू प्रेजेंट लगी, बहुत अच्छी बात है। बाकी बच्चे मजे कर रहे हैं और यही रीजन है सेशन खत्म होते से प्राइवेट करा जाएगा। तो आप पूरी शिद्दत से सुनिए, समझिए और लिख लीजिए, है ना। Because जो बच्चे पढ़ रहे होंगे उन्हें शिद्दत से पढ़ाया जाएगा, जो बच्चे मौज कर रहे होंगे उन्हें पूरी तरीके से मौज करने दिया जाएगा। आज ही जनाब आगे बढ़ते हैं, हम बात करेंगे अगले पॉइंट पर, nature of question. Business law में जो सबसे बड़ा डर है दिमाग में बच्चे के वो यही है, सर वो क्वेश्चन किस तरह के आते हैं। अरे कुछ नहीं बच्चे, बहुत मजे से पढ़ते चलो। और ये मैं एक्ट के अकॉर्डिंग चलूंगा, मतलब ऐसे कुछ भी नहीं बता दूंगा, हर एक एक्ट को टारगेट करेंगे और समझेंगे, ठीक है। अब मैं यहाँ पे लिखूंगा एक्ट 2008। अब मैंने भी आपको बताया ना कि एलएलपी एक्ट है, तो वही है ये। अब ईयर वाइज चलेंगे और आप भी अपने माइंड में ऐसे स्ट्राइक करिएगा। एक्ट 2008 सिर्फ एक क्वेश्चन आता है, ठीक है, लिखिए मेरे साथ में, सिर्फ एक क्वेश्चन आएगा और ये भी डायरेक्ट क्वेश्चन होगा। डायरेक्ट का मतलब क्या है sir? What do you mean by LLP, what do you mean by LLP? ऐसा ये डायरेक्ट हो गया ना, define LLP and its features, direct question हो गया। How to wind up LLP, ये डायरेक्ट क्वेश्चन जहां पे कोई ऐसा कंसेप्ट नहीं लेगा, डायरेक्ट प्रैक्टिकल प्रॉब्लम। दो तरह के क्वेश्चंस होते हैं। प्रैक्टिकल प्रॉब्लम क्या है सर? अनसीन पैसेज जैसा है, बड़ा सा क्वेश्चन है, आपको फिगर आउट करना है इसमें प्रॉब्लम क्या हुई है। और direct what do you mean by define, explain, difference between, इसको हम डायरेक्ट क्वेश्चन बोलते हैं। वेटेज की अगर बात कर लें, चमकते हुए 5 नंबर दिलाएगा आपको ये, ठीक है जी, पूरे पूरे 5 नंबर। ओके, आते हैं अगले एक्ट पर। एक एक्ट हमने डिस्कस किया कि भाई ये ऐसा है, दूसरा एक्ट हमारे पास अवेलेबल है एक्ट 2013। अब ये कौन सा एक्ट है सर? वही वाला कंपनी एक्ट 2013। वेटेज आपको पता है कि ये पूरा पूरा 13 नंबर दिला के आता है। सर सवाल ये है कितने क्वेश्चंस आते हैं? तो जवाब है टोटल 3 क्वेश्चन। इस एक्ट से 3 क्वेश्चन बनते हैं, समझ के चलिएगा सारी बातों को, ठीक है। इस एक्ट से टोटल 3 क्वेश्चन बनेंगे। अब अगला सवाल यहीं से बाहर आता है, ये जो 3 क्वेश्चन है इनका नेचर क्या है, समझ के रखिए। 3 क्वेश्चन में आपको समझना है सर, एक डायरेक्ट क्वेश्चन है, that means what do you mean by corporate veil theory, what do you mean by endowment, what do you mean by section 8 company, ये टॉपिक है, ठीक है। तो एक आपका डायरेक्ट क्वेश्चन होगा, ओके, एक और दो प्रैक्टिकल प्रॉब्लम होंगे। प्रैक्टिकल प्रॉब्लम का मतलब समझ में आ गया सबको, जहां पर एक बड़ा सा क्वेश्चन होगा। आप बिजनेस लॉ का मैं पेपर आज टेलीग्राम पे शेयर करूं, उसे क्रॉस चेक करिएगा कि पेपर कैसे और किस एक्ट से कितने मार्क्स के क्वेश्चन आ रखे हैं, ठीक है जी। ये बता चुका आपको। वेटेज की बात कर लेते हैं साहब, तो जैसा मैंने बोला ये 13 मार्क्स आपको दिला के जाएगा फॉर श्योर, ठीक है। और ये 5 मार्क्स, ये मैं पहले भी बता चुका हूं। अच्छा जी, एक्ट 2013 हो चुका है, आगे बढ़ते हैं सर। ये करने के बाद जैसे हमने बोला पार्टनरशिप, तो पार्टनरशिप से बच्चे 4 क्वेश्चन। हाँ, अगर आप ये जानना चाहते हैं सर कितने कितने मार्क्स के क्वेश्चंस आते हैं, यार मैं तुम्हें वही बता देता हूँ। ये जो 13 मार्क्स है ये बनेगा कैसे, वो भी लिखिए आप। 4 4 प्लस 6 प्लस 3, ये मार्क्स हैं, ठीक है। आप पेपर किसी भी अटेम्प्ट का उठा के क्रॉस चेक करेंगे, फील गुड होगा कि आपको पता है। ये क्यों पता होना चाहिए? Because the reason behind failure of the maximum student, उनको यही नहीं पता कि कितने मार्क्स के लिए प्रिपेयर करना है और कितना लिखना है। सोचो एक ऐसा पेपर देने जा रहे हो जिसके बारे में यही नहीं पता कितने कितने मार्क्स के क्वेश्चंस आते हैं। अब आइडिया लग गया 2 नंबर के भी आते हैं, सच बातें आते हैं।
Two three four five six seven marks तक के क्वेश्चंस आते हैं। अब सात नंबर में कितना लिखना है उसके हिसाब से प्रिपरेशन चाहिए, दो नंबर में कितना क्रक्स पॉइंट चाहिए उसके हिसाब से प्रिपरेशन चाहिए। इस वजह से ऐसी बातें आपको बता रहा हूँ। आइए आगे बढ़ते हैं। अब अगला ले लेते हैं हम लोग एक्ट 1932। अब जैसा हमने आपसे कहा कि एक्ट 1932 में टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस कितने हैं, फोर क्वेश्चन। ओके, <clears throat> और ये मेजॉरिटी ऑफ द टाइम देखा गया है कि ये क्वेश्चन नंबर थ्री पे होता है। ये मैं फिर कभी डिस्कस करूँ कौन सा क्वेश्चन किस पेपर में कहाँ कहाँ दिखता है वो भी बता दूंगा, चिंता मत करिएगा। आइए अब इन चार क्वेश्चन की खास बात क्या है इस पर देख लेते हैं। यहां पर भाई साहब चार क्वेश्चन में से सिर्फ एक प्रैक्टिकल प्रॉब्लम है मात्र, लिखो जरा, एक प्रैक्टिकल प्रॉब्लम है और तीन डायरेक्ट क्वेश्चंस आते हैं। समझ पा रहे हो? Direct questions, rights and duties of partner बता दीजिए, पार्टनरशिप एट विल क्या है बता, पार्टनरशिप एट विल आ गया दो नंबर के लिए आएगा, ऑब्वियस सी बात है, है ना। वाइंडिंग अप की सिचुएशन क्या है, डिसॉल्व कैसे होती है पार्टनरशिप या फिर पार्टनरशिप फर्म, दो नंबर में आ गया, तो आपको लिखना पड़ेगा उसके लिए, ठीक है। आइए आगे बढ़ते हैं जरा। अब जैसे मैंने बोला चार क्वेश्चन आएंगे, आपको ये पता भाई वेटेज जो है सोलह नंबर का है, आएगा कैसे, तो वो भी लिखिए two plus four plus six plus four, इस तरीके से ये आपका वेटेज रखेगा सिक्सटीन मार्क्स का, ठीक है साहब। लिखते चलिएगा, सोलह नंबर इस एक्ट से, और ये फिक्स है, अभी तक के अटेम्प्ट में ऐसा ही हुआ है, आप में भी ऐसे होगा जब तक न्यू स्कीम अपलोड नहीं हो जाती तब तक सेम ऐसे रहेगा, ठीक है जी। बहुत अच्छे, आप आगे बढ़ते हैं। ओके, एक्ट नाइनटीन थर्टी टू तक हम चल चुके हैं। नेक्स्ट एक्ट हमारे पास अवेलेबल है इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट 1872, और ये 22 मार्क्स का वेटेज रखता है, लेकिन जो नंबर ऑफ क्वेश्चंस हैं ये बड़े खूबसूरत हैं, मात्र चार, फोर सेवन सिक्स फाइव का वेटेज रखते हैं, है ना। लिख लीजिए जरा पहले चार क्वेश्चंस। ओके सर, वेटेज क्या बोला मैंने आपको, फोर सेवन सिक्स एंड फाइव। ये बताना इसलिए जरूरी है सो that आप अपनी प्रिपरेशन को जब भी जो भी एक्ट में पढ़ा रहा हूंगा उससे अपने कंसेप्ट को अलाइन करिएगा कि आपको किस स्टैंडर्ड पर उसे सीखने की जरूरत है। कहीं ऐसा तो नहीं हवाबाजी में चल रहा है काम। सवाल है नेचर ऑफ क्वेश्चंस क्या है, दो प्रैक्टिकल प्रॉब्लम, दो डायरेक्ट क्वेश्चन। अब जब आप अपनी प्रिपरेशन कर रहे होंगे तो आपका गोल बड़ा क्लियर हो जाएगा कि भाई डायरेक्ट क्वेश्चंस कैसे कर लेने हैं, प्रैक्टिकल प्रॉब्लम कैसे करनी है। और मैं आपको ये बताता चलूंगा इस पूरे सेशन में कि किस टॉपिक से प्रैक्टिकल प्रॉब्लम के क्वेश्चन बनते हैं, कौन से डायरेक्ट नेचर के क्वेश्चंस होते हैं। सो कॉन्ट्रैक्ट की भी हम लोगों ने कर ली बात। आखिरी टॉपिक हमारे पास अवेलेबल है Sale of goods act, sale of goods act 1930। Okay sir, चलिए ये भी समझ लेते हैं। अब जैसा मैंने बोला ये अगेन 16 नंबर का टॉपिक बड़ा ही खूबसूरत, और वेटेज की बात है 4 मार्क्स, 6 मार्क्स, 6 मार्क्स। सवाल आता है सर नेचर ऑफ क्वेश्चन क्या है, ये बहुत खूबसूरत चीज है। 3 ही क्वेश्चंस आते हैं, सबसे पहली बात तो ये है पेपर में सिर्फ 3 क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। इससे ना एक क्लैरिटी, और आप लिख रहे हैं कि नहीं वो भी समझ आएगा, आप लिखते रहे आपको अच्छा लगेगा, ठीक है। आइए आगे बढ़ते हैं। बच्चा लिख रहा होगा तो उसे मजा आ रहा होगा, उसे चीजें पता चल रही होंगी, यार ये भी है, ये भी है, है ना, ऐसा वाला। ओके, इस एक्ट से सिर्फ एक प्रैक्टिकल प्रॉब्लम होती है, दैट्स इट, और 2 आपके डायरेक्ट क्वेश्चंस होते हैं, ठीक है। 2 डायरेक्ट क्वेश्चंस, एक प्रैक्टिकल प्रॉब्लम। वेटेज की बात करें, जैसे मैंने आपसे बोला 4 मार्क्स का एक क्वेश्चन, 6 मार्क्स का एक क्वेश्चन, 6 मार्क्स का एक और क्वेश्चन, ठीक है। आइए 4 प्लस 6 प्लस 6, तो टोटल जो वेटेज हमारे पास अवेलेबल है वो है कितना, 16 मार्क्स। अब जब आप अपनी प्रिपरेशन कर रहे होंगे तो आपके माइंड में बड़ी क्लियर इमेज होगी आज ही पहले दिन में ही कि हाँ इस तरीके से प्रिपेयर करना है। लाइव चैट ऑन कर रहे हैं, फटाफट से बताएं कि आपको बातें समझ में आ गई हैं, जल्दी से बता दीजिए क्या सबको बातें समझ आ गई, कौन से एक्ट से कितने क्वेश्चन किस नेचर के आते हैं और टोटल वेटेज कितना है, जल्दी बताओ तो क्या सबको बातें समझ आ रही हैं? <clears throat> जल्दी जल्दी बोलिए, क्या सबको यहां तक क्लैरिटी है क्या? प्राची का सवाल सर 2 कॉपी क्यों, 1 घंटे की क्लास से हो जाएगा सर, आपने काम आसान कर दिया, मुबारक हो यार, है ना। चलो ओके, रिपोर्ट है क्या, सबको क्लियर हो गया? अब आप लिख रहे होंगे ऐसा मुझे भरोसा है, और इसलिए मैं जानना चाहता हूं आपसे, जल्दी से मुझे लाइव चैट में बता दें total number of questions exam में कितने आएंगे बिजनेस लॉ में। Total number of questions 1 2 3 4 5 8 10 12 15 17 18 20, कितने, जल्दी से बताओ टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन कितने आएंगे एग्जाम में, जल्दी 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 बोलें। टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन 6 questions, total total 15 questions. लिखने पढ़ने का मजा ही कुछ और। 60, अरे टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन चाचा कहाँ हो, इधर देखो नालायक हो, कैसा करते हो तुम लोग यार। इधर देखो, हमने बोला यहाँ पर एक क्वेश्चन है 3 4 4 8 4 12 3 15, तो आप लिखे ना एग्जाम में 15 से 16 क्वेश्चन, कई बार और करके भी आया था इसलिए मैं ऐसा बोल रहा हूँ, एग्जाम में इतने क्वेश्चन आपको करने पड़ेंगे।
सोलह क्वेश्चन। क्या बात है, सबको समझ आ रही है? सिक्सटीन क्वेश्चन ये मैक्सिमम है, पंद्रह क्वेश्चन मिनिमम पे लेके चलिएगा। पंद्रह क्वेश्चन आते ही आते हैं, कई बार पार्टनरशिप वाले सेक्शन में दो नंबर वाले क्वेश्चन में ओ आर ला के क्वेश्चन और देता है। टेक्निकली अगर बोले तो फिफ्टीन श्योर शॉट है, पंद्रह क्वेश्चन पेपर में दिखेंगे। अब तुम जो मर्जी अटेम्प्ट का पेपर उठा लो, फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। ये रहेगा पंद्रह क्वेश्चन, दिमाग में रखेंगे कितने, फिफ्टीन, ठीक है साहब। पंद्रह क्वेश्चन पेपर में है। अब ये पेपर कौन सा है तुम्हारा, जून ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री का। डेट क्या है सर? डेट है ट्वेंटी सिक्स ऑफ जून, जब तुम्हारा पेपर होना है उस दिन तुम देखोगे बिजनेस लॉ के पेपर में पंद्रह क्वेश्चन आए हुए हैं। <clears throat> बच्चे इतनी टेंशन क्यों लेते हो? आपका सवाल है सभी सब्जेक्ट के सभी क्वेश्चन कराएंगे। आप एक काम करिए, आज बैठ के क्लास खत्म होने के बाद यूट्यूब पे सर्च करिएगा CA foundation business law paper pattern CTC classes, और प्रीवियस अटेम्प्ट का जो बिजनेस लॉ का पेपर पैटर्न मैंने बताया होगा वो पेपर होने से पहले बताया होगा, ठीक है। वो वीडियो देखिए। फिर जून ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री के लिए मैं जो दिसंबर ट्वेंटी ट्वेंटी वाला पेपर है वो टेलीग्राम पे शेयर कर दूंगा, उस पेपर को देखिए, फील गुड लीजिए, ठीक है। आहा, आइए लाइव चैट ऑफ करते हैं, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट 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 पॉइंट पर मूव करा जाए। ऐसे अटके रहेंगे तो मजा कैसे आएगा, नहीं? ओके, तो मैंने आपको यहाँ तक बता दिया। हाँ भाई ये चीज़ें हो गई हैं। और क्या बताना था आपको? जो एक चीज़ बोली मैंने वो सर्च कर लीजिएगा, यूट्यूब पे सर्च कर लेंगे CA foundation business law paper pattern दिसंबर ट्वेंटी ट्वेंटी टू, इतना लिख लीजिएगा, ठीक है, मिल जाएगा। क्रॉस चेक कर लीजिएगा, पेपर मैं टेलीग्राम पे अपलोड कर दूंगा, वीडियो प्राइवेट हो जाएगी। तो ऐसा कोई ऐसे राग द्वेष नहीं रखना करे सर आपने तो ऐसे कहा है ना। जिन बच्चों का डाउट है कि वो टेलीग्राम पे कैसे क्या करेंगे वो दिखा रहा हूँ। टेलीग्राम पर जाएंगे, सर्च कर लेंगे CTC Classes, ये चैनल है, मिल जाएगा। सीटीसी क्लास करेंगे, ये चैनल मिल जाएगा, ठीक है, सर्च कर लीजिएगा। और कुछ बताना है तो छोटी छोटी चीज़ें वो बता देता हूँ। ये सेशन बहुत इन डेप्थ डिटेल नहीं कर रहा हूँ बिकॉज उसका भी समय आएगा। याद रखें मैं लॉ में फेल होने के कुछ अचूक तरीके बता रहा हूँ, इन चीज़ों को दिमाग में रखेंगे तो आप बिजनेस लॉ के पेपर में आसानी से फेल हो सकते हैं। बच्चा कहता है ओए होए होए, मतलब साफ है ये नहीं करना होगा, ठीक है। सबसे पहली बात, लिखते नहीं है बच्चे। जैसे आज भी मैंने बता रहा था तो कुछ बच्चे ऐसे होंगे जो स्क्रीनशॉट के चक्कर में बैठे होंगे, स्क्रीनशॉट ले लेंगे, कहाँ लिख रहे हो चाचा, लिखो, हैबिट डाल लो। बिजनेस लॉ के पेपर में लिखना पड़ेगा, कोई ऑप्शन नहीं है। तो जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है वो कहाँ है बच्चे, मैंने आपको क्या बताया, लिखते नहीं है। तो आपको पहले दिन में सेट कर लेना है कि भाई बिजनेस लॉ के पेपर में लिखना पड़ेगा, उससे पहले हमें लिखना होगा ऑन डेली बेसिस। दूसरा लॉ, जो दूसरी कॉपी बच्चों, कुछ बच्चों का सवाल था ना, दूसरी कॉपी क्या करेंगे, लॉ के वर्ड स्पेसिफिकली मैं लिखवाऊंगा, टेंशन ना लें, हर एक्ट के अकॉर्डिंग लिखवाऊं। इस बार का एक्सपेंशन ये होने वाला है, लॉ के वर्ड लिखवा दूंगा साइड से। जितने अटेम्प्ट अभी तक हुए हैं, हर अटेम्प्ट में जिस प्रैक्टिकल प्रॉब्लम को यूज करा गया है पेपर में, उसमें कौन से वर्ड का इस्तेमाल हुआ था, किस वर्ड पर क्वेश्चन पेपर बेस्ड था, वो सेपरेटली अटेम्प्ट वाइज लिखवा दूंगा। इसलिए दूसरी वाली कॉपी यूज करनी है। जब बिजनेस लॉ पढ़ रहे होंगे तो जहां पर कोई क्रक्स पॉइंट निकलेगा, कोई टॉपिक ऐसा यार ये तो बड़ा ही तगड़ा है, वो भी आपको लिखवा दूंगा। तो दूसरी वाली कॉपी इस बारे में काम में आने वाली है। एग्जामिनेशन हॉल में जाने वाले होंगे, उससे पहले पूरी बड़ी नोटबुक उठा के देखने की जरूरत नहीं होगी। जो दूसरी वाली कॉपी है ना, पतली कॉपी रहेगी, उसको रजिस्टर रहेगा, नोटबुक रहेगी, ऑब्वियस सी बात है, उसको उठाएंगे के बाद फटाफट से सारा रिवीजन ले लेंगे और पेपर में जाके फोड़ के आएंगे। लेकिन तरीका होगा तो पहला मैंने आपको बोला लिख कर करना है। दूसरा लॉ के वर्ड के लिए मैंने बता दिया कि कैसे क्या चीज करनी है। और एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात मैंने आपको बोला कि practice according to weightage of the question. क्या बोल रहा हूं? Practice according to weightage of the question. जब हम अपने रिवीजन पे चल रहे होंगे, जब हम टेस्ट ले रहे होंगे, तो हमें पेपर लिखकर करना है और क्वेश्चन की वेटेज को ध्यान में रखकर। वेटेज सोचो ना, एक क्वेश्चन है जो एग्जामिनेशन हॉल में दिखा दो नंबर का, तो इसके लिए वेटेज अलग जा रही होगी, है ना। एक क्वेश्चन जो दिख रहा है चार नंबर का, इसके लिए वेटेज अलग जा रही होगी। सिमिलरली एक क्वेश्चन है इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट का, यहां ध्यान दो, सेवन मार्क्स का, इसके लिए वेटेज अलग जा रही होगी। अगर आप मेरे से जानना चाहते हो ये सात नंबर वाला क्वेश्चन कहां आता है सर, क्वेश्चन नंबर टू में रहता है सात नंबर का क्वेश्चन, तुम जो मर्जी अटेम्प्ट उठा के देख लो। और एलएलपी एक्ट के पहले क्वेश्चन की बात करें, अगेन ये कहां होता है, क्वेश्चन नंबर टू में। एलएलपी से एक ही क्वेश्चन आता है, पेपर में उसकी जगह फिक्स है, क्वेश्चन नंबर टू पे दिखेगा। तो उसके अकॉर्डिंग माइंडसेट रहना चाहिए कि भाई बिजनेस लॉ में तगड़े नंबर अटेम्प्ट करे जा सकते हैं। सो मैंने आपको क्या बोला, सबसे पहले लिख कर पढ़ाई करनी है, पेपर तो लिख के दोगे ही। लॉ के वर्ड की एक अलग कॉपी रहेगी, लॉ का वर्ड, केस स्टडीज सब सेपरेटली वहां नोट कर देंगे और वेटेज के अकॉर्डिंग प्रैक्टिस करेंगे। दो नंबर के लिए हमें कितना लिखना चाहिए, तीन नंबर के लिए कितना लिखना, इसके लिए मैं आपको बहुत सारी कॉपी, एक दो नहीं बहुत सारी कॉपी एग्जामिनेशन डिपार्टमेंट की आईसीआई की, वो भी मैं आपको दिखा रहा हूँ कि बच्चे कैसे लिखते हैं तो ज्यादा नंबर मिल जाता है, कैसे लिखते हैं तो कम नंबर, ज्यादा कम दोनों कॉपी दिखाऊंगा, है ना। इससे फायदा क्या है सर? और रिसेंट अटेम्प्ट की भी दिखा दूंगा अपने ऑफलाइन बच्चों की कॉपियां कुछ जो हम आरटीआई से मंगा लेंगे। तो मैं आपको बता रहा हूँ कि ये चीजें आपके साथ होंगी सो that आप ये रिलेट कर पाओगे कि भाई बहुत सारे बच्चे ऐसे होंगे जिनको कोई गाइडेंस नहीं मिल रहा, हम है ना, चिंता क्यों करते हो। और आखिरी में प्रैक्टिस ऑन मॉड्यूल क्वेश्चन। बच्चे मॉड्यूल के क्वेश्चन को छोड़ के जाते हैं, मॉड्यूल पूरी पढ़ते ही नहीं है, तो मेक श्योर करेंगे आप इसको भी पढ़ जरूर से रहेंगे। That's all from my side today. I hope इस सेशन से आपको एक होप दे पाया होऊंगा कि बिजनेस लॉ में कुछ खास नहीं करना, ये सारी चीजें कर लेना है। और हाँ, ये हम और आप मिलकर बहुत तगड़े तरीके से कर लेंगे। Thank you so much for coming this live and watching class till the end. आप सारे बच्चों ने अपना समय निकाला है पढ़ने के लिए, अपने खुद के लिए नेक्स्ट लेवल है। और जो बच्चे मौज कर रहे हैं सुनो, उन्हें मौज करने दिया जाएगा, ठीक है। तो चलो अभी के लिए इतना ही, मिलता हूँ बहुत ही जल्द हर दिन शाम सात बजे। तब तक के लिए ख्याल रखें, शानदार रहें, पढ़ते रहें, माहौल बनाते रहें। चलिए जी, आज के लिए इतना ही, गुड जॉब।